चलो बच्चों तो स्टार्ट करते हैं आज का अपना चैप्टर crash course सीरीज का p block में carbon family. मेंबर तो आपको पता ही है, कहें सीता जी सुनो पार्वती, ठीक है, याद करने का तरीका पता है आपको। अब इसकी कुछ प्रॉपर्टी लिख लेते हैं। एक प्रॉपर्टी तो हम लिखते हैं टॉप टू बॉटम इंक्रीजेस, और एक प्रॉपर्टी हम लिखते हैं टॉप टू बॉटम डिक्रीजेस। तो टॉप टू बॉटम इंक्रीजेस में आता है साइज, एटॉमिक रेडियस, है ना। तो अगर साइज के बारे में बात करूँगा तो टॉप टू बॉटम बढ़ती है, ऑर्बिट नंबर बढ़ता है तो साइज बढ़ता है, आपको पता है। और अगर मैं बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर लिखूं, बॉइलिंग पॉइंट, तो boiling point top to bottom decreases, ठीक है। तो ये दो रेगुलर ट्रेंड है। अब इसमें कुछ एक्सेप्शन होते हैं, तो एक्सेप्शंस अपन क्या करते हैं, एक साथ लिख लेते हैं ताकि जल्दी याद भी हो जाए। तो एक्सेप्शंस में क्या है, पहले नंबर पर एक्सेप्शन है melting point and ionization energy, इनका ऑर्डर सेम रहता है। किसका? मेल्टिंग पॉइंट और आयोनाइजेशन एनर्जी का ऑर्डर सेम रहता है, तो अपन एक्सेप्शन एक ही में लिख रहे हैं। ये क्या रहता है इसका ऑर्डर, कार्बन का सबसे ज्यादा, फिर सिलिकॉन, फिर जर्मेनियम। अब लेड और टिन में चेंज होता है, लेड का ज्यादा होता है किससे, टिन से। होना चाहिए था टिन का ज्यादा आयोनाइजेशन एनर्जी, लेकिन लेड की ज्यादा होती है। यहां पर हम ये बोलते हैं ड्यू टू लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन, ठीक है। यहां पर जो होता है poor screening of four F fourteen electron, जिसको हम बोलते हैं ड्यू टू लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन, ठीक है, ऐसा होता है। दूसरा ऑर्डर अगर अपन लिखें एक्सेप्शन में तो डेंसिटी, डेंसिटी क्या होती है, सिलिकॉन की कम होती है, कार्बन की ज्यादा, और फिर डिक्रीज होती है, ठीक है। तो, अ, फिर इंक्रीज होती है, सॉरी, सिलिकॉन की कम, कार्बन की ज्यादा, फिर क्या आता है जर्मेनियम, फिर टिन और फिर लेड। टॉप टू बॉटम जाते हैं तो मास टू वॉल्यूम का रेशियो बढ़ता है, लेकिन सिलिकॉन एक्सेप्शन आता है, यहां पर पीछे आ जाता है कार्बन से। तीसरे नंबर पर अगर मैं बात करूँ इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की, तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की अगर बात करें तो इन तीनों एलिमेंट की सेम होती है, फिर लेड की और फिर कार्बन की, ठीक है। इन तीनों की 1.8, इसकी 1.9, इसकी 2। वैल्यू याद नहीं करनी, बस ऑर्डर ध्यान रखना। सिलिकॉन, जर्मेनियम, ठीक है, और टिन की सेम रहती है, लेड की उससे ज्यादा और कार्बन की सबसे ज्यादा। ये इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का ट्रेंड होता है, ठीक। अगर मैं कैटिनेशन की बात करूँ, कैटिनेशन, तो कैटिनेशन एक्चुअल में कोई एक्सेप्शन नहीं है, इसको अलग से ही लिखो, है ना। कैटिनेशन होता क्या है इसके बारे में अगर हम बात करें तो कैटिनेशन होता है सेल्फ लिंकिंग प्रॉपर्टी। क्या होती है? सेल्फ लिंकिंग प्रॉपर्टी, खुद का खुद से bond, self linking property is called catenation, ठीक है। तो साइज कार्बन का स्मॉल होता है तो कैटिनेशन प्रॉपर्टी कार्बन की सबसे ज्यादा, फिर सिलिकॉन की, और जर्मेनियम और टिन की सेम रहती है। और लेड कैटिनेशन शो नहीं करता, PB does not show Catenation due to bigger size, due to bigger size. Bigger size से क्या हो जाता है, उसके आपस के बॉन्ड की जो एनर्जी है वो कम हो जाती है, और इतनी कम हो जाती है वो प्रॉपर्टी शो नहीं करता, फिर ये सेल्फ लिंकिंग प्रॉपर्टी शो नहीं करता है। ये नोट कर लो, फिर अपन आगे बढ़ते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। अब हम कुछ केमिकल प्रॉपर्टीज के बारे में बात करेंगे। रिएक्टिविटी टुवर्ड्स ऑक्सीजन, जैसे अगर मेरे पास कोई एलिमेंट है ई, तो इसकी रिएक्शन अगर ऑक्सीजन से कराऊं मैं तो दो टाइप के ऑक्साइड यहां बनते हैं, EO and EO2 टाइप के, मतलब प्लस टू ऑक्सीडेशन नंबर वाले और प्लस फोर ऑक्सीडेशन नंबर वाले, ठीक है। जैसे अगर मैं यहां पर लिखूं आपके सामने प्लस टू वाला, मान लो कार्बन है तो कार्बन का CO, प्लस फोर वाला CO2, इसी तरीके से SiO, SiO2, GO, GO2, SNO, SNO2, PbO, PbO2, ठीक है, ये बन गए आपके। अब इसमें इनका नेचर पूछा जाता है, तो अगर मैं बात करूं तो सीओ जो होता है ये होता है न्यूट्रल ऑक्साइड। कुछ ऑक्साइड न्यूट्रल होते हैं CO, NO, N2O, ठीक है, ये न्यूट्रल ऑक्साइड है, ध्यान रखना। CO2, SiO2 और GeO2, ये तीनों होते हैं एसिडिक, ठीक। टिन के ये, ये सारे हैं एम्फोटेरिक, बेसिक कोई नहीं होता इसमें, है ना, एम्फोटेरिक। और एसिडिक में अगर आप इन्वॉल्व करो तो ये भी एसिडिक हैं, SiO और GeO वाले, ये तो एसिडिक ही हो गए। कौन कौन, 1 2 3 4 5, ये न्यूट्रल, और 1 2 3 4 ये हो गए एम्फोटेरिक। SiO के बारे में एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है कि एग्जिस्ट एट हाई टेम्परेचर, ठीक है, ध्यान रखना, एग्जिस्ट एट हाई टेम्परेचर पर एग्जिस्ट करता है ये, ठीक। और अगर मैं एसिडिक स्ट्रेंथ की बात करूं दोनों फैमिली के, तो acidic strength higher oxidation number वाले की ज्यादा होती लोअर से। तो एसिडिक स्ट्रेंथ की बात करूं तो EO2 फैमिली की एसिडिक स्ट्रेंथ ज्यादा होती किससे, EO फैमिली से, ठीक। और टॉप टू बॉटम तो आप जानते ही हो फिर एसिडिक स्ट्रेंथ के बारे में, डिक्रीजेस, है ना। ये हो गई आपकी पहली। दूसरी रिएक्शन है रिएक्टिविटी टुवर्ड्स H2O। जो कार्बन है, सिलिकॉन है और जर्मेनियम, ये रिएक्ट नहीं करते। कार्बन, सिलिकॉन एंड जर्मेनियम की वाटर के साथ नो रिएक्शन। लेकिन टिन जो है, टिन वो स्टीम के साथ रिएक्शन करता है, ठीक है। टिन की रिएक्शन होती है स्टीम के साथ, तो स्टीम के साथ जब ये रिएक्शन करता है तो बनाता है SNO2 और प्लस H2 गैस रिलीज होती है। और लेड रिएक्ट नहीं करता है। पीबी, लेड के रिएक्ट ना करने का रीजन क्या है, पीबी की रिएक्शन जब वाटर से होती है तो अपन ऐसा बोलते हैं नो रिएक्शन, ऐसा बोलते हैं due to, due to formation of, due to formation of protective film, protective film of oxide, ठीक है। लेड की सरफेस पर ऑक्साइड पीबीओ की प्रोटेक्टिव फिल्म बन जाती है तो रिएक्शन नहीं हो पाती है, ठीक है। नोट कर लो, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। अगली है हमारी रिएक्टिविटी टुवर्ड्स एक्स टू। देखो ध्यान से, जो भी एलिमेंट अपने carbon family के होते हैं वो एक्स टू के साथ रिएक्शन करके दो टाइप के हैलाइड बनाते हैं, ठीक। एक है ई एक्स फोर टाइप का एंड एक है ई एक्स टू टाइप का। और ई एक्स टू में भी कौन-कौन बनाता है ये? जर्मेनियम, टिन और लेड। कार्बन और सिलिकॉन नहीं बनाते हैं, ठीक है। तो यहां पर ई लिख रहा हूं मैं, क्या आएगा? जर्मेनियम, टिन एंड लेड। और ई एक्स फोर वाले सभी बनाते हैं। अब यहां पर बात आती है ई एक्स फोर और ई एक्स टू में एग्जिस्टेंस की, कि कौन सा कंपाउंड एग्जिस्ट करता है कौन सा नहीं करता, इस टाइप से। और यहां यह भी बात आती है कि लोअर और हायर ऑक्सीडेशन स्टेट के बारे में बताइए, ठीक है। तो मैं बता दूं आपको, carbon family के एक्चुअल में दो ऑक्सीडेशन स्टेट एग्जिस्ट कर रहे हैं, एक क्या है प्लस फोर और एक क्या है प्लस टू। मैंने आपको boron family में समझाया था इनर्ट पेयर इफेक्ट, जो अंदर के एन एच टू वाले जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो बॉन्डिंग में पार्ट नहीं ले पाते, ठीक, और बॉन्डिंग में पार्ट नहीं ले पाते तो लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट की स्टेबिलिटी बढ़ने लगती है। ये मैं बता चुका हूं आपको इनर्ट पेयर इफेक्ट। तो यहां मैं सीधे सीधे ये लिख रहा हूं कि अगर स्टेबिलिटी आपसे पूछे, स्टेबिलिटी, तो जो प्लस फोर वाले कंपाउंड की स्टेबिलिटी है प्लस फोर वालों की, तो वो मैं लिखूंगा top to bottom, top to bottom decreases. Plus four oxidation state की स्टेबिलिटी, प्लस फोर की stability top to bottom decreases. And अगर प्लस टू की बात करूं मैं, तो ये top to bottom, top to bottom increases due to inert pair effect, increases due to, due to inert pair effect, ठीक। तो प्लस फोर की स्टेबिलिटी डिक्रीज होती है, प्लस टू की इंक्रीज होती है। लेकिन अगर एक ही एलिमेंट में बात करें तो फिर कैसे करना है, जैसे मैंने वहां पर बताया था आपको नीचे के तीन एलिमेंट, यहां भी हम नीचे के तीन एलिमेंट में कंपेयर करा लेते हैं। तो क्या लिख रहा हूं मैं, पॉइंट ध्यान से देखना, germanium plus four, tin plus four और lead plus four, germanium plus two, tin plus two और लेड प्लस टू। प्लस फोर की stability top to bottom decreases, stability decreases, और इसकी स्टेबिलिटी क्या होगी? इंक्रीज होगी इनर्ट पेयर इफेक्ट की वजह से। लेकिन एक ही एलिमेंट में बात करूंगा तो जर्मेनियम प्लस फोर की ज्यादा किससे? प्लस टू से। टिन प्लस फोर की ज्यादा किससे? टिन प्लस टू से। बट लेड की प्लस टू की ज्यादा किससे? लेड की प्लस फोर से। ये मानते हैं अपन, है ना, ध्यान रखना। तो अगर आपसे पूछे G E C L four और G E C L two कौन ज्यादा स्टेबल? G E C L four. अगर आपसे पूछे P B C L four, P B C L two कौन ज्यादा स्टेबल? P B C L two. ठीक है, ये ध्यान रखना आप, है ना। तो प्लस फोर की ज्यादा होती है इन दोनों में और प्लस टू की ज्यादा होती है लास्ट वाले एलिमेंट में। सेम ऐसा ही कहानी boron family में भी हमने लिखी थी, ठीक है, गैलियम, इंडियम और थैलियम में, है ना। एक पॉइंट और यहां बनता है क्या, सिलिकॉन का F six two negative, germanium का C L six two negative और टिन का O H six two negative, ये कंपाउंड एग्जिस्ट करते हैं। देखो जरा ध्यान से, इधर जो साइड एटम लगे हैं वो कितने हैं? छह। तो ऐसा हो सकता है क्योंकि सिलिकॉन, जर्मेनियम और टिन में वैकेंट डी ऑर्बिटल की वजह से ये ज्यादा बॉन्ड बना सकते हैं, चार से ज्यादा बना सकते हैं, ठीक है। तो ये ध्यान रखना कि ये तीनों कंपाउंड एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है। ऑक्सीडेशन नंबर क्या क्या है? प्लस फोर, प्लस फोर और प्लस फोर, क्योंकि OH पर माइनस वन चार्ज है ना, तो प्लस फोर के ही कंपाउंड है, लेकिन बॉन्ड एक्सपांड कर रहे हैं, मतलब चार से ज्यादा बॉन्ड बना रहे हैं। इसका मतलब क्या हो रहा है, ये छह छह बॉन्ड बना रहे हैं, मतलब ये एग्जिस्ट करते हैं। किस वजह से? Due to vacant d orbital, vacant d orbitals. लेकिन ऐसा जरूरी नहीं है कि सिलिकॉन के हर एक कंपाउंड एग्जिस्ट करें। सिलिकॉन का सिर्फ फ्लोराइड एग्जिस्ट करता है, लेकिन अगर सिलिकॉन के क्लोराइड के बारे में बात करें, भले ही वो छह बॉन्ड बना रहा हो, वैकेंट डी हो, S I C L six two negative, ये एग्जिस्ट नहीं करता, does not exist due to bigger size of side atom, bigger size of chlorine. Size बहुत ज्यादा होता है तो रिपल्सन की वजह से एग्जिस्ट नहीं करते, बहुत सारे क्लोरीन है, छह क्लोरीन है, है ना। और एस आई प्लस फोर और सी एल माइनस जो छह लगे हुए हैं उनके बीच का अट्रैक्शन भी पुअर होता है, एक रीजन ये भी देते हैं अपन। एक पॉइंट और बनता है यहां पर क्या, P B I four does not exist, does not exist due to inert pair effect. Inert pair effect में हम क्या कनेक्ट करते हैं कि लेड और आयोडीन के बीच जो बॉन्ड बनता है तो उससे जो एनर्जी रिलीज होती है वो इनफ नहीं होती है एन एस टू के इलेक्ट्रॉन को एक्साइट करने के लिए, ठीक है, जिसको अपन इनर्ट पेयर इफेक्ट का नाम दे देते हैं। अगर मैं आपसे बात करूं, जितने भी टेट्राहेलाइड हैं वो कोवेलेंट होते हैं, दो आयनिक होते हैं, टिन का फ्लोराइड और लेड का फ्लोराइड, ये ध्यान रखना आप, है ना। तो क्या बोल रहा हूं मैं, PbF four, PbF four and S N F four are ionic in nature, are ionic in nature. Covalent character Fajans rule याद है आपको, बस उसी की वजह से ऐसा हुआ, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, इनको ध्यान रखना है आपको। डायरेक्ट एनसीईआरटी में दिए हुए हैं तो सीधे सीधे मैंने लिख दिए, नोट कर लो इसको, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। अपने कुछ, अ, इंपॉर्टेंट एलोट्रोप्स हैं, क्रिस्टलाइन फॉर्म होती हैं ये एलोट्रोप्स की, कार्बन की, ठीक है। तो ये तीन क्रिस्टलाइन एलोट्रोप हम डिस्कस करने जा रहे हैं। पहले नंबर पर है डायमंड। डायमंड के बारे में बात करेंगे तो इससे रिलेटेड पॉइंट लिखेंगे। सबसे पहला पॉइंट ये है कि थ्री डायमेंशनल नेटवर्क सॉलिड होता है ये, ठीक है, थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर होता है इसका। वहीं अगर मैं ग्रेफाइट की बात करूं तो ये होता है layered structure, layered structure and layers are held together by weak van der Waals forces. तो जो लेयर होती है वो वीक वांडरवाल फोर्स से जुड़ी होती है, ठीक। और अगर फुलरीन्स की बात करें, देखो फुलरीन्स के बारे में एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन भी दे देते हैं। क्रोटो, कार्ल एंड स्मॉली तीन साइंटिस्ट थे जिन्होंने 1985 में फुलरीन्स को जो है प्रिपेयर किया था। क्या किया था? ग्रेफाइट को इलेक्ट्रिक स्पार्क दिया इनर्ट एटमॉस्फेयर में, हीलियम नियॉन वगैरह के, तो फुलरीन्स बनी। फुलरीन्स क्या होती हैं? स्मूथ स्ट्रक्चर होते हैं, ये बकी बॉल्स इनको बोलते हैं, ठीक है। एक तरीके से साइक्लिक स्ट्रक्चर है ये, सी सिक्सटी से लेकर सी थ्री फिफ्टी तक आते हैं ये, ठीक। जिसमें से मेजर जो होता है वो सी सिक्सटी होता है, जिसके बारे में हमें स्टडी करनी है। अगर फुलरीन्स का आपसे मेथड ऑफ प्रिपरेशन पूछा जाए तो जो ग्रेफाइट है ना, ग्रेफाइट, ग्रेफाइट को हम क्या करते हैं, इलेक्ट्रिक स्पार्क देते हैं। इलेक्ट्रिक आर्क जो है हीलियम और नियॉन इनर्ट एटमॉस्फेयर में, तो क्या बन जाती, फुलरीन्स। और फुलरीन्स कहां से कहां तक होती हैं, सी सिक्सटी से लेकर सी थ्री फिफ्टी तक की रिंग्स होती हैं इसमें, है ना, जिसमें से सी सिक्सटी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। तो इसका जो स्ट्रक्चर है वो यहां पर हमने लिखा डायमंड का थ्री डी नेटवर्क है, इसका क्या है, लेयर्ड स्ट्रक्चर है। और इसके बारे में लिखेंगे तो इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है, इसको बोलते हैं bucky ball, bucky ball structure, ठीक है। जिसमें से हमें सी सिक्सटी के बारे में इंफॉर्मेशन लेनी है तो सी सिक्सटी को बोलते हैं बकमिंस्टर फुलरीन, बकमिंस्टर फुलरीन, या इसको सॉकर बॉल भी बोलते हैं। सी सेवेंटी को रग्बी बॉल बोलते हैं, इसको सॉकर बॉल बोलते हैं, ठीक है। और भी इंफॉर्मेशन इसके बारे में लिखेंगे, पहले अपन एक एक पॉइंट डिस्कस कर रहे हैं। नेटवर्क सॉलिड है, लेयर्ड स्ट्रक्चर है, और ये बकी बॉल होता है। बकी बॉल मतलब सॉकर बॉल जैसा होता है। सी सिक्सटी के बारे में हमें पढ़ना है, बकमिंस्टर फुलरीन इसका नाम है। अगर मैं हाइब्रिडाइजेशन से रिलेटेड बात करूं तो हाइब्रिडाइजेशन इसका होता है एस पी थ्री टेट्राहेड्रल, इसका हाइब्रिडाइजेशन होता है एस पी टू, और इसका हाइब्रिडाइजेशन होता है एस पी टू, ठीक। तीसरे पॉइंट की अगर मैं बात करूं, पॉइंट नंबर थ्री, नॉन एरोमेटिक होता है ये, नॉन एरोमेटिक, ये एरोमेटिक होता है और ये भी एरोमेटिक होता है। एक बॉन्ड होता है जिसको बोलते हैं डैंगलिंग बॉन्ड, ठीक है। तो यहां पर लिखेंगे dangling bonds are present. Dangling bond क्या बोलते हैं? इमोबिलाइज जो एटम होता है, देखो एक तरीके से आपने कार्बन फ्री रेडिकल का नाम तो सुना ही होगा, है ना। अगर मैं उसको रिजिड स्ट्रक्चर में ले आऊं, क्योंकि इनके सबके स्ट्रक्चर बड़े स्ट्रक्चर होते हैं, रिजिड स्ट्रक्चर है, ठीक है। तो अगर मैं इनको क्या करूं, एक, अ, थ्री डी स्ट्रक्चर में ले आए या टू डी स्ट्रक्चर में ले आए, मतलब एक तरीके से उसको फिक्स करना है एटम को, फ्री रेडिकल को क्या किया मैंने, फिक्स कर दिया, तो उसके जो, अ, अनसेटिस्फाइड वैलेंस है उसी को हम बोलते हैं डैंगलिंग बॉन्ड, एक लाइन में अगर बोलें तो, है ना। तो डैंगलिंग बॉन्ड इसमें प्रेजेंट होते हैं क्योंकि इसमें जो, अ, एंड के जो लेयर आपके पास थ्री डी है ना, एक बार मैं दिखाता हूं आपको, देखो जैसे डायमंड इस तरीके से है, तो जो एंड के कुछ एटम होंगे वहां पे तो बैलेंस फ्री होगा ना, और ये एटम क्या है, इमोबिलाइज है, ये मूव नहीं कर सकते, ये फिक्स है, ठीक है। ये डायमंड का स्ट्रक्चर है, देखो ये किसका स्ट्रक्चर है, डायमंड का स्ट्रक्चर है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तो डैंगलिंग बॉन्ड इसमें प्रेजेंट होते हैं। इमोबिलाइज एटम के जो इलेक्ट्रॉन्स हैं, मतलब उसका जो फ्री वैलेंस है उसकी, उसी को अपन क्या बोल रहे हैं, एक तरीके से डैंगलिंग बॉन्ड बोल रहे हैं, ठीक है। इसमें भी अगर बात करें तो इसमें भी डैंगलिंग बॉन्ड प्रेजेंट होते हैं, डैंगलिंग बॉन्ड्स आर प्रेजेंट, और इसमें नो डैंगलिंग बॉन्ड, क्योंकि इसका क्या साइक्लिक स्ट्रक्चर है, पूरा बंधा हुआ स्ट्रक्चर है ना, तो नो डैंगलिंग बॉन्ड्स। तो डैंगलिंग बॉन्ड के बारे में समझिए आप, फिर से बता देता हूं मैं, free valence of immobilise atom is called dangling bond, ठीक है। तो यहां पर तो क्या होता है, लेयर्ड स्ट्रक्चर है इसका, तो आखिरी के कुछ एटम होंगे जहां फ्री वैलेंस होगा, यहां पर भी होगा, ठीक है, लेकिन यहां तो बंधा हुआ स्ट्रक्चर है तो इसमें कोई डैंगलिंग बॉन्ड नहीं होता है, ठीक। आगे फिफ्थ पॉइंट लिखते हैं, Good thermal conductor, good thermal conductor but poor electrical conductor, poor electrical conductor. ऐसा इसलिए क्योंकि डायमंड में फ्री इलेक्ट्रॉन तो है नहीं ना, डायमंड में फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं तो इलेक्ट्रॉन की वजह से इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होती ना, तो डायमंड में फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं है तो पुअर कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है। बट ऐसा क्या हुआ कि गुड थर्मल कंडक्टर हुआ, जैसे मैंने आपको अभी स्ट्रक्चर दिखाया, जैसे ये स्ट्रक्चर है अपना डायमंड का, ठीक है। अगर मान लो मैं किसी एक पर्टिकुलर कार्बन, सपोज यहां से मैं हीट करना स्टार्ट कर दूं, तो हीट का ट्रांसफर हो जाएगा ना बॉन्ड के थ्रू। बॉन्ड क्या कर सकते हैं, हीट ट्रांसफर कर सकते हैं ना, तो बॉन्ड के थ्रू हीट का ट्रांसफर हो जाएगा तो पूरा का पूरा स्ट्रक्चर गर्म हो जाएगा, ठीक है, मतलब उनको सबको हीट मिल जाएगी। इसलिए ये क्या होते हैं, अच्छे थर्मल कंडक्टर होते हैं। तो जो बहुत बड़ा स्ट्रक्चर होता है आपस में जुड़ा हुआ होता है तो वो अच्छे थर्मल कंडक्टर भी होते हैं, ध्यान रखना। ये हो गया फिफ्थ पॉइंट। यहां पर इधर लिखेंगे good conductor, good conductor of heat and electricity. Heat और इलेक्ट्रिसिटी दोनों का ही गुड कंडक्टर है। क्यों? फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ना इसमें, इमोबिलाइज इलेक्ट्रॉन है, तो फ्री इलेक्ट्रॉन घूमते रहते हैं लेयर में, तो लेयर में जो इलेक्ट्रॉन घूम रहे हैं उसकी वजह से इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट हो रही है, और बट जुड़ा हुआ स्ट्रक्चर है तो हीट करोगे तो एक से दूसरे से सब जुड़े हुए हैं ना एटम्स, तो, तो वो अच्छा हीट का भी कंडक्टर होता है, मतलब थर्मल कंडक्टर भी है, तो गुड कंडक्टर ऑफ हीट या गुड थर्मल कंडक्टर और इलेक्ट्रिकल कंडक्टर, ठीक। सेम टू सेम यहां पर भी लिखेंगे good thermal and electrical conductor, ठीक है। तो आप एक काम करो, इसको नोट करो यहां पर। अच्छा ये वाला समझ में आ गया ना, गुड कंडक्टर जैसे क्यों, क्योंकि यहां पर भी तो फ्री इलेक्ट्रॉन घूम रहा है ना, एरोमेटिक है ना, तो जो पाई इलेक्ट्रॉन है वो तो माइग्रेट कर ही रहा है ना, यहां भी सेम वैसे ही हो रहा है। तो इलेक्ट्रॉन के मूवमेंट की वजह से क्या हुआ, इलेक्ट्रिसिटी का अच्छा कंडक्टर हुआ, और लिंक्ड स्ट्रक्चर है, जुड़ा हुआ है, तो थर्मल कंडक्टर भी अच्छा हुआ, ठीक है। अब इसको आप नोट कर लो, और भी पॉइंट लिखेंगे अपन, पहले इतने लिख लो। चलो आगे बढ़ते हैं, कुछ पॉइंट और लिखते हैं। पांच पॉइंट हमने लिख लिए थे, सिक्स पॉइंट में लिख रहे हैं अपन। इसका स्ट्रक्चर बना लेते हैं सिक्स पॉइंट में। कैसा होता है देखो, अभी मैंने आपको दिखाया भी था। कार्बन क्या होता है, टेट्राहेड्रली जुड़ा होता है, किससे, बाकी और कार्बन से। तो इस तरीके से बनता है इसका स्ट्रक्चर, ठीक है। ऐसे ही आगे बढ़ता जाता है, हर एक कार्बन क्या करता है, कार्बन से जुड़ता जाता है, ठीक है। इस तरीके से पूरा दिखाया था अभी मैंने। इसमें अगर मैं स्ट्रक्चर बनाऊं तो इसका लेयर्ड स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, इसमें लेयर जुड़ी होती है। इस तरीके से दिखा रहा हूं मैं आपको। सिक्स मेंबर्ड ऐसी रिंग होती जाती है, ठीक है। तो इस तरीके से क्या होता है, ये लेयर्ड स्ट्रक्चर होता है। एक लेयर ये हो गई, एक लेयर मैं इसके नीचे बना देता हूं ऐसी, तो लेयर क्या है, एक दूसरे से जुड़ी रहती हैं ये। तो इस तरीके से मैंने बना दिया ये। और ये जो लेयर हैं वो आपस में भी जुड़ी होती हैं ये, है ना। तो लेयर जो है वो आपस में जुड़ी हुई हैं। किससे जुड़ी हुई हैं ये? वांडरवाल फोर्स से, वीक वांडरवाल फोर्स, ठीक है। तो ऐसा लेयर्ड स्ट्रक्चर इसका होता है। जबकि फुलरीन्स का स्ट्रक्चर कैसा होता है, सॉरी सिक्स पॉइंट ये, फुलरीन का स्ट्रक्चर कैसा होता है, मैं सी सिक्सटी का बता रहा हूं आपको। इसमें क्या होता है, जो अपने पास फाइव मेंबर्ड रिंग है वो सिक्स मेंबर्ड रिंग से फ्यूज रहती है। फाइव मेंबर्ड किससे फ्यूज रहती है? सिक्स मेंबर से। और जो सिक्स मेंबर्ड है वो सिक्स और फाइव दोनों से रहती है, ध्यान रखना। तो ऐसा पूरा जैसे फुटबॉल का स्ट्रक्चर होता है ना, देखा होगा आपने, है ना, वैसा ही। तो ये सब क्या है, सिक्स मेंबर्ड रिंग है और बीच में क्या है, फाइव मेंबर्ड। तो क्या है, फाइव मेंबर्ड, फाइव मेंबर्ड रिंग्स, इसके बारे में बताना है कितनी है, और सिक्स मेंबर्ड रिंग्स, ठीक है। इसको मैं ऐसे लिख देता हूं तो याद करने में आसानी रहेगी। सिक्स मेंबर्ड, फाइव मेंबर्ड, ठीक है। ट्वेंटी और ट्वेल्व, दो हजार बारह, ऐसे याद कर लेना, सिक्सटी फाइव, दो हजार बारह। तो ट्वेंटी होती है इसमें सिक्स मेंबर्ड और ट्वेल्व होती है इसमें फाइव मेंबर्ड रिंग, ठीक है, ऐसा। और पांच वाली रिंग फ्यूज होती है सिक्स से, मतलब पांच के आसपास सिक्स होगा और सिक्स के आसपास सिक्स भी होगा और फाइव भी होगा, दिख रहा है आपको, है ना। तो फाइव मेंबर्ड रिंग जो है is fused with six membered only, but six membered ring is fuse with both five and six membered, ठीक है, ध्यान रखना, ऐसा है, ठीक है। तो ये इसके स्ट्रक्चर की बात हो गई। अब इससे रिलेटेड और प्रॉपर्टी लिख लेते हैं, जैसे सेवेंथ पॉइंट में एब्रेसिव होता है, ये हार्ड टूल्स को साफ करने के लिए यूज करते हैं, ठीक है, एब्रेसिव। ग्रेफाइट की अगर मैं बात करूं तो ये लुब्रिकेंट के तौर पे यूज किया जाता है, जहां पर ऑयल लुब्रिकेंट की तरह काम नहीं करता वहां ग्रेफाइट को यूज कर लो। सॉफ्ट होता है, स्लिपरी होता है, ठीक है, लुब्रिकेंट भी होता है, सॉफ्ट होता है और स्लिपरी होता है। और जो इसका स्ट्रक्चर है उसको आप लेयर के अलोंग काट भी सकते हो, ठीक है, इसके अलोंग आप क्या कर सकते हो, काट भी सकते हो, ठीक है, क्योंकि वीक फोर्स से जुड़े हुए हैं ये। और फुलरीन्स की अगर बात करें तो फुलरीन में जो है सी सिक्सटी का ध्यान रखना, सी सिक्सटी क्या होती है, सॉकर बॉल होती है। सी सेवेंटी की बात करें तो वो रग्बी बॉल होती है, ठीक है। अगर आपसे सी सेवेंटी का स्ट्रक्चर बोलें तो आप बोलोगे क्या, रग्बी बॉल, ठीक है। तो ये कुछ इससे रिलेटेड प्रॉपर्टीज थी, इसको नोट करो, फिर हम आगे बढ़ते हैं।
चलो आगे बढ़ते हैं, कार्बन के कुछ अलग एलिमेंटल कार्बन के कुछ और फॉर्म होते हैं उसके बारे में लिख लेते हैं। तीन फॉर्म के बारे में हम यहां पर बात करेंगे। एक है अपने पास कार्बन ब्लैक, ठीक है, दूसरा होता है कोक और तीसरा है चारकोल। ठीक है, कार्बन ब्लैक, कोक और चारकोल ये इंप्योर फॉर्म है किसके, ग्रेफाइट और फुलरीन्स के, है ना। These are impure form of, impure form of graphite और फुलरीन्स। ये जो कार्बन ब्लैक है ये हाइड्रोकार्बन को in presence of air heat कर दो, उससे बनता है। तो हाइड्रोकार्बन जो होते हैं ना अपने, in limited supply of air, limited supply of air अगर हीटिंग की जाए तो बनता है पहले नंबर का, मतलब कार्बन ब्लैक। और कोक और चारकोल कैसे बनते हैं, वुड को या कोल को, किसको, वुड या कोल को in absence of air heat कर दो, इन एब्सेंस ऑफ एयर अगर हीट किया जाए तो बनता है क्या, कोक और चारकोल। ठीक है, तो सिंपल सी रिएक्शन, बस ऐसे ध्यान रखना आपको कैसे बनता है और इंप्योर फॉर्म किसके होते हैं। ठीक, नोट कर लो इसको। चलो आगे बढ़ते हैं, अब कुछ कंपाउंड देख लेते हैं अपन carbon family के। तो कार्बन मोनोऑक्साइड पहला कंपाउंड है, बहुत simple simple method of preparation है इसकी, ध्यान से देखो जरा। अगर मैं मेथड ऑफ प्रिपरेशन की बात करूं तो नंबर वन, कार्बन की रिएक्शन O2 के साथ लिमिटेड सप्लाई में अगर कराओगे तो एक्सेस में तो CO2 बनाएगा, लिमिटेड सप्लाई अगर आप दोगे इसके साथ अगर हीटिंग कराओगे तो CO बनेगा, कार्बन मोनोऑक्साइड। ठीक है, एक लैब मेथड इसका होता है, स्मॉल स्केल पर अगर आपको प्रोड्यूस करना है इसे, तो जिसको हम लैब मेथड बोल रहे हैं, फॉर्मिक एसिड का डिहाइड्रेशन कराते हैं। किसका? फॉर्मिक एसिड का। तो एच सी ओ एच का डिहाइड्रेशन कराओ 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर कॉन्सेंट्रेटेड H two S O four के साथ। तो क्या करो आप इसमें से वाटर निकाल लो, तो वाटर निकालोगे तो क्या बनेगा, C O plus H two O. ठीक है, तो ये लैब मेथड होता है। कमर्शियल स्केल पर इसको बनाया जाता है, जिसको अपन इंडस्ट्रियल प्रिपरेशन बोलते हैं। ठीक है, इंडस्ट्रियल मेथड, इंडस्ट्रियल मेथड इसका क्या होता है ध्यान से देखना। कोक की रिएक्शन स्टीम से करा दो, मैंने आपको hydrogen चैप्टर में भी बताई थी ना, वाटर गैस बनता है जिसमें, वही वाली। तो कोक की रिएक्शन कराएंगे स्टीम के साथ, ठीक है, एच टू ओ के साथ कराना है, तो क्या बनेगा, C O plus H two. और C O plus H two के मिक्सचर को क्या बोलते हैं अपन, सिन गैस या सिंथेसिस गैस।
लेकिन अगर आप एच टू ओ की जगह यहाँ पर एन टू लेना चाहते हो, वो सॉरी एयर लेना चाहते हो, तो अगर एयर ले लिया आपने तो एयर के प्रेजेंस में ये बनाएगा C O plus N two, क्योंकि एयर में present O two plus N two है तो एन टू वैसे ही मिल जाएगा और ओ टू इसके साथ रिएक्शन कर लेगा, और एयर में लिमिटेड सप्लाई होती तो सी ओ बनता है। इसका नाम है प्रोड्यूसर गैस। क्या नाम है इसका? प्रोड्यूसर गैस। तो ये ध्यान रखना, आपसे सीधे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, producer gas is a mixture of water gas is a mixture of syn gas या फिर वाटर गैस इसको बोलते हैं ना, सिन गैस या वाटर गैस। अब ये जो सीओ यहाँ पर प्रेजेंट है ये ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके CO2 प्रोड्यूस कर सकता है, अगर मैं प्रोड्यूसर गैस की रिएक्शन कराऊं या सिन गैस या वाटर गैस की रिएक्शन कराऊं, ठीक है। तो ये इसका इंडस्ट्रियल मेथड हो गए। प्रॉपर्टीज की बात कर लें तो प्रॉपर्टीज में अगर मैं बात करूं तो पहली प्रॉपर्टी है colourless, odourless, neutral, poisonous gas. Colourless होती है, ऑर्डरलेस होती है, न्यूट्रल होती है और पॉइजनस गैस होती है। पॉइजनस इसलिए क्योंकि आपने नाम सुना होगा हीमोग्लोबिन के साथ ये स्टेबल कॉम्प्लेक्स कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बना लेता है, ठीक है, जो डेथ का कारण भी होता है। दूसरा मैं लिखूंगा it is powerful, it is a powerful reducing agent. ये पावरफुल रिड्यूसिंग एजेंट भी होता है। क्या? सीओ। बहुत सारी रिएक्शन आप metallurgy में इसकी पढ़ोगी। मेटल ऑक्साइड के साथ जब रिएक्शन होती है ना, जैसे F E two O three के साथ मैं सीओ की रिएक्शन कराऊं तो सीओ इसको रिड्यूस कर देता है एफ ई में और खुद ऑक्सीडाइज हो जाता है सीओ टू में। अगर मैं जेड एन ओ के साथ रिएक्शन कराऊं किसकी? सीओ की, तो ये बना लेता है Z N plus C O two. देखो क्या हुआ, ऑक्सीडेशन रिडक्शन हो गया ना। यहां पर मैं कार्बन की ऑक्सीडेशन स्टेट लिखूं तो प्लस टू प्लस फोर, ठीक है, और आयरन की यहां लिखूं तो प्लस थ्री आएगी, यहां जीरो और यहां प्लस टू और यहां जीरो। तो ये क्या होता है, एक रिड्यूसिंग एजेंट भी होता है, ठीक है। ये नोट कर लो, फिर हम इसका स्ट्रक्चर भी बना लेते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं, सीओ का स्ट्रक्चर बना लेते हैं अपन, ठीक है। तो structure of CO, carbon monoxide का स्ट्रक्चर ऐसा होता है, इधर माइनस इधर प्लस, एक लोन पेयर इधर एक लोन पेयर इधर, ठीक है। या आप इसको कोऑर्डिनेट बॉन्ड से भी ऐसे दिखा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें एक सिग्मा बॉन्ड, दो पाई बॉन्ड होते हैं और दो लोन पेयर होते हैं, ठीक है, ये ध्यान रखना। तो ये स्ट्रक्चर से रिलेटेड इसकी बात हो गई, sigma bond, pi bond, lone pair. और इसका अगर बॉन्ड ऑर्डर पूछे तो वो भी लिख लो। बॉन्ड ऑर्डर सीओ का कितना होता है, थ्री, ठीक है, वो एमओटी में अपन ने सीखा भी है। आगे बढ़ते हैं, सेकंड कंपाउंड है सीओ टू। बहुत सिंपल सिंपल कंपाउंड है, फटाफट लिखते जाओ। सेकंड है कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन oxide CO2। बहुत सारी रिएक्शन तो आपको पता ही है इसकी। जैसे अगर मैं मेथड ऑफ प्रिपरेशन की बात करूँ तो मेथड ऑफ प्रिपरेशन में नंबर वन होता है C plus O two, excess air के साथ रिएक्शन करा दो, ठीक है, तो ये क्या बना देता है, सी ओ टू बना देता है। दूसरे नंबर पे हाइड्रोकार्बन के कंबशन की रिएक्शन, जैसे C H four plus O two, तो कंबशन कराओगे एक्सेस एयर में ही होता है, तो सी ओ टू प्लस वाटर बनता है। इसमें बैलेंस करना चाहो तो कैसे करते हो, पहले कार्बन बैलेंस कर लो, एक एक है, hydrogen यहाँ चार है तो यहाँ दो कर दो, और ऑक्सीजन दो और दो चार हो गए तो यहाँ दो कर दो, ठीक है। तो बैलेंस रिएक्शन आप पहले कार्बन फिर hydrogen फिर ऑक्सीजन से किया करो। तो ये नॉर्मल मेथड ऑफ प्रिपरेशन है। थर्ड नंबर पे होता है लैब मेथड। लैब मेथड क्या होता है, सी ए सी ओ थ्री की रिएक्शन कराते हैं अपन किसके साथ, सी ए सी ओ थ्री की रिएक्शन एच सी एल के साथ कराते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर दो ले लो, तो सी ए टू प्लस हो गया, सी ओ थ्री टू माइनस हो गया, ये एच प्लस और ये माइनस, कैटायन एनायन एक्सचेंज कर दो तो क्या बन जाएगा, C A C L two plus H two C O three, और एच टू सी ओ थ्री क्या दे देता है, सी ओ टू प्लस वाटर दे देता है। तो ये लैब मेथड हो गई। अगर इंडस्ट्रियल मेथड की बात करें, इंडस्ट्रियल मेथड की बात करें तो लाइमस्टोन की हीटिंग से बनाया जाता है। लाइमस्टोन आप जानते हो सी ए सी ओ थ्री, इसको हीट करा दो तो क्या बनता है, क्विक लाइम बनता है प्लस सी ओ टू। तो इसकी इंडस्ट्रियल मेथड ऑफ प्रिपरेशन हो गई। नोट कर लो, फिर इसकी प्रॉपर्टी और स्ट्रक्चर से रिलेटेड बात करेंगे। चलो आगे बढ़ते हैं, प्रॉपर्टीज ऑफ सी ओ टू के बारे में बात करेंगे। प्रॉपर्टीज ऑफ सी ओ टू फटाफट लिखते जाओ, है ना, बहुत आसान है। पहला, it is colourless odourless acidic gas, ठीक है। Point number two, solid CO two को क्या बोलते हैं, सॉलिड सी ओ टू को बोलते हैं ड्राई आइस, ड्राई आइस, ठीक है। कभी पूछ ले आपसे ड्राई आइस क्या होता है, तो सॉलिड सी ओ टू होता है। तीसरा, dissolve in water to form H two C O three, carbonic acid. और ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। कार्बोनिक एसिड क्या होता है, एच टू सी ओ थ्री जो होता है वो कुछ इस तरीके से ब्रेक होता है। ये एक वीक एसिड है, वीक डाइबेसिक एसिड है। तो पहला जो इक्विलिब्रियम बनेगा वो ऐसा बनेगा, और दूसरा इक्विलिब्रियम क्या बनेगा, वो बनेगा ऐसा, एच प्लस और सी ओ थ्री टू माइनस। और यहाँ पर जो सिस्टम है, कौन सा सिस्टम, एच टू सी ओ थ्री और एच सी ओ थ्री माइनस, ये क्या होता है, ये बफर की तरह काम करता है। किसकी तरह काम करता है बेटा, बफर सॉल्यूशन की तरह काम करता है ब्लड में। तो जो पीएच को मेंटेन करता है सेवन पॉइंट टू एट से सेवन पॉइंट फोर टू के बीच में अप्रोक्सीमेटली, है ना। Which maintain the pH of blood, which maintain the pH of blood, ठीक है। तो ये रिएक्शन हो गई इसकी H two C O three के डिसोसिएशन वाली। फोर्थ नंबर पे चलेंगे, इसमें हम बात करेंगे जो सी ओ टू है वो फोटो, फोटोसिंथेसिस वाली रिएक्शन आपको पता है, तो वो रिएक्शन भी लिख लो इसकी। क्या होता है, six C O two plus twelve water, sunlight, chlorophyll होता है इसमें, है ना, यहां पर। तो ये क्या बनाता है, C six H twelve O six plus O two plus six water, ठीक है। बैलेंस देख लो, है बारह hydrogen और बारह चौबीस hydrogen, यहां छह और छह बारह और बारह ये हो गए, हो गए चौबीस, ठीक है। अब हम बनाएंगे इसका स्ट्रक्चर। सी ओ टू एक्चुअल में ऐसा होता है लीनियर, और इसके रेजोनेटिंग फॉर्म भी एग्जिस्ट करते हैं, तो ये तीन रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हम बोलते हैं इसके, O triple bond C, O negative और यहां पॉजिटिव। अगर आपसे बॉन्ड ऑर्डर पूछ ले किसका, सी ओ टू में सी ओ का बॉन्ड ऑर्डर, तो बॉन्ड ऑर्डर इसका टू होता है, ठीक है। मैंने रेजोनेंस वाले जो chemical bonding चैप्टर रेजोनेंस वाला पार्ट उसमें बताया बॉन्ड ऑर्डर निकालना, अगर रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर से निकालना हो तो, ठीक है। अगर सिग्मा पाई बॉन्ड की बात करें तो दो सिग्मा, दो पाई, और लोन पेयर कितने, हर ऑक्सीजन पे कितने होंगे, दो दो, तो चार लोन पेयर हो गए, ठीक है, फोर लोन पेयर। समझ गए बात, फटाफट से नोट कर लो। चलो आगे बढ़ते हैं, अब कुछ कंपाउंड देख लेते हैं सिलिकॉन के, ठीक है। तो सिलिकॉन के क्या क्या कंपाउंड है इसके बारे में बात करेंगे। तो पहले नंबर पर है SiO2, ठीक, या इसको हम ऐसे लिखें तो ज्यादा अच्छा है, SiO2 whole N। Actual में ये क्या होता है, ये होता है three dimensional three D network solid, बहुत बड़ा स्ट्रक्चर होता है इसका, ठीक है, नेटवर्क सॉलिड। कैसा स्ट्रक्चर होता है ध्यान से देखना जरा। SiO2 whole N actual में होता है S I O O O O S I O O O, इस तरीके से बढ़ता जाता है ये स्ट्रक्चर, है ना। एक दो तीन चार पांच छह, और इधर ऊपर भी लगाते जाओ, चलो ऐसे बना देता हूं मैं, इस तरीके से इधर बढ़ रहा है, इधर बढ़ रहा है, ठीक है। बीच में यहां पर एट मेंबर रिंग भी बनती जाती है अल्टरनेट SiO के साथ, ठीक। तो इस तरीके से थ्री डी नेटवर्क स्ट्रक्चर होता है। अगर हाइब्रिडाइजेशन बोला जाएगा तो आप क्या बोलोगे, इसका हाइब्रिडाइजेशन क्या है, sp3, इसका भी हाइब्रिडाइजेशन क्या है, sp3, ठीक है, इस तरीके से। तो थ्री डी नेटवर्क सॉलिड होता है ये। अब इसकी कुछ रिएक्शन होती है। यूजुअली SiO2 क्या होता है, Si और O के बीच की बॉन्ड एनर्जी बहुत ज्यादा होती है, जिस वजह से इसकी बहुत सारी रिएक्शन नहीं होती, लेकिन NaOH और HF के साथ ये रिएक्ट करता है। तो मैं लिख रहा हूं इसकी प्रॉपर्टीज पे चल रहे हैं सीधे। Number one, reaction with H F. तो एच एफ के साथ एस आई ओ टू की रिएक्शन होती है एच एफ के साथ, तो ये बनाता है एस आई एफ फोर, ठीक है। S I O two plus H F क्या देता है? एस आई एफ फोर। क्या करो, दो ऑक्सीजन हटा के चार फ्लोरीन लगा सकते हो, ठीक है, और प्लस क्या बनेगा? वाटर। मान लो आप एच एफ को एक्सेस में लेते हो, अगर आप एक्सेस एच एफ करते हो तो एक्सेस एच एफ में रिएक्शन पर यह बनाता है hexafluorosilicic acid, H two S I F six, ये बना लेता है ये, ठीक है। दूसरी रिएक्शन है इसकी reaction with N A O H, reaction with N A O H. तो एन ए ओ एच के साथ S I O two reaction करता है और ये बनाता है N A two S I O three, N A two S I O three, salt बन जाएगा एक तरीके से, एसिड बेस वाली रिएक्शन हो गई, प्लस वाटर। इसका नाम है सोडियम सिलिकेट। क्या नाम है? सोडियम सिलिकेट, ठीक है। तीसरी प्रॉपर्टी मैं लिख रहा हूं, एस आई ओ टू के अलग-अलग नाम भी होते हैं। अगर एस आई ओ टू की दो वैरायटी हैं, अगर आप बोलते हो क्रिस्टलाइन, क्रिस्टलाइन तो क्रिस्टलाइन वैरायटी को बोलते हैं क्वार्ट्ज। क्या बोलते हैं? क्वार्ट्ज। और अगर अमोर्फस बोलते हो तो सिलिका, अमोर्फस बोलते हो तो सिलिका इसका नाम होता है, ठीक है, ध्यान रखना इसको, नोट कर लो, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं, दूसरे नंबर पर चलते हैं सिलिकॉन्स पे, ठीक है। ध्यान से देखना सिलिकॉन्स क्या होते हैं। सिलिकॉन्स होते हैं are to S I O, ये रिपीटिंग यूनिट अगर होगी तो इसको अपन क्या बोलते हैं? सिलिकॉन बोलते हैं। R two S I O whole N ऐसा लिख सकते हैं अपन। एक तरीके से क्या है ये ऑर्गेनो सिलिकॉन पॉलीमर है। क्या है? ऑर्गेनो, ऑर्गेनो सिलिकॉन पॉलीमर होते हैं ये, ठीक है। और पॉलीमर बनने का जो स्टार्टिंग मटेरियल हम बोलते हैं वो होता है R N S I C L four minus one, ठीक है। यहां से स्टार्टिंग होती है। जैसे एन यहां पर आप पुट कर दो वन तो ये आ जाएगा R S I C L three, ठीक है। अगर यहां टू रखते हो तो R two S I C L two, यहां थ्री रखते हो तो R three S I C L, इस तरीके से बनते जाते हैं, ठीक है। यहां फोर रखते हो तो आर फोर एस आई, ऐसा आ जाएगा। तो होता क्या है, ये इसका स्टार्टिंग मटेरियल होता है, इसके पॉलीमराइजेशन से बनते हैं। लेकिन ये कैसे बनता है उसके बारे में हम बताएंगे। मिथाइल क्लोराइड जो होता है ना, मिथाइल क्लोराइड, इसकी रिएक्शन होती है एस आई के साथ in presence of copper powder 300 degree centigrade पर। तो डिफरेंट टाइप के यहां पर क्या बनते हैं, ये वाले कंपाउंड बनते हैं। क्या? R N S I C L four minus N type के। फिर उनका हाइड्रोलिसिस होकर पॉलीमराइजेशन वगैरह होता है, ठीक है। तो अपन लिखते जाते हैं, जैसे मान लो एक रिएक्शन मैं आपको बताता हूं जो इंपॉर्टेंट है। सपोज यहां पे दो ले लिए मैंने, ठीक, तो यहां बनेगा C H three whole twice S I C L two, ठीक है। अब इसका हम कराएँगे हाइड्रोलिसिस, ध्यान से देखना, यहां बता रहा हूं मैं। C H three whole twice S I C L two, इसकी रिएक्शन जब वाटर से कराएँगे तो दो सी एल लगे ना यहां, तो दो वाटर ले लो, मतलब दो सी एल हटा के दो ओ एच लगा दो, तो ऐसा दिखेगा पहले आपको C H three whole twice S I O H कितने, दो। अब इनकी बहुत सारी यूनिट आपस में कंबाइन होकर पॉलीमर का फॉर्मेशन करेंगे, जिसको हम सिलिकॉन बोलेंगे। कैसे, ध्यान से देखना। मान लो इसकी एक यूनिट मैंने ऐसे लिख ली, S I C H three C H three, इधर ओ एच इधर ओ एच, ठीक है। यहां इसकी एक और यूनिट इधर रखी हुई है, ठीक है, इसी तरीके से इधर रखी हुई है। तो दो यूनिट लिख के मैं आपको समझा देता हूं। तो इस तरीके से बना रहा हूं मैं C H three C H three और यहां ओ एच, और यहां इसकी यूनिट रखी है, मतलब इधर और इधर इसकी यूनिट बढ़ती जा रही है। तो क्या करना है आपको, वाटर निकालना है। कैसे, ये ओ एच और ये एच ले लो, वाटर रिमूव कर दो, ठीक है। इसी तरीके से ये ओ एच और आगे वाले का एच ले लेना, वाटर रिमूव कर देना, और ये वाला ओ एच और ये वाला एच और इधर कोई ओ एच होगा उसको ले लेना, मतलब वाटर रिमूव होता जाएगा। तो कैसा दिखेगा आपको, ऐसा दिखेगा O S I C H three C H three O S I C H three C H three O S I C H three, इस टाइप से बनता जाएगा ये, ठीक है। अब देखो इसमें रिपीटिंग यूनिट कौन सी है, जो मैंने यहां पे बताई थी ना R two S I O, मतलब ये वाली रिपीटिंग यूनिट यहां पर आ रही है बार बार, तो इसी को हम बोलते हैं क्या, सिलिकॉन। तो ये ध्यान रखना, जैसे आपने कीटोन का नाम सुना होगा, कीटोन, तो कीटोन तो होता है C H three C double bond O C H three. जैसे मान लो मैं एसीटोन के बारे में बात करूं, मतलब कीटोन में अगर मैं और जनरल क्लासीफाई करूं तो कीटोन में क्या होता है, यहां पर अल्काइल ग्रुप होते हैं, जबकि सिलिकॉन में यहां पर सी डबल बॉन्ड हो, ऐसा मत कर देना कि S I double bond O बोल दो आप। आ, कई लोग ऐसा लिखने लगते हैं कि अच्छा कीटोन ये है तो सिलिकॉन ये होना चाहिए, ये नहीं होता सिलिकॉन। सिलिकॉन क्या होता है ये ध्यान रखना, ठीक है। अब यहां पर सी एच थ्री भी हो सकता है या इसके अलावा और कोई अल्काइल भी हो सकता है। मतलब ये जो आर ग्रुप यहां मैंने लिखा है, ये आर क्या हो सकता है, अल्काइल भी हो सकता है एंड एराइल ग्रुप, मतलब बेंजीन रिंग वगैरह भी हो सकती है यहाँ पे, ठीक है। मैंने समझाने के लिए सी एच थ्री ले लिया यहां पर ताकि आपको क्लियर दिख जाएगी। सी एच थ्री दो लगे हैं, एक एस आई एक ओ, तो इस टाइप की यूनिट क्या हो रही है, रिपीट हो रही है, इसको क्या बोलते हैं अपन, सिलिकॉन बोलते हैं। लेकिन मैंने आपको बताया यहां और भी हो सकते हैं। मान लो मैं यहां पर सिर्फ एक ही लेता, ठीक है, तो क्या बनता, तीन लेता तो क्या बनता, है ना, तो वो वेरी कर सकते हैं। मैंने क्या बताया अभी आपको, सिलिकॉन के बारे में बताया ये। लेकिन मान लो अगर मैं यहां स्टार्टिंग मटेरियल कुछ अलग ले लूं, इधर का अगर मैं ये मटेरियल अलग ले लूं तो अलग अलग टाइप के कंपाउंड फॉर्मेशन होते रहेंगे, तो वो भी मैं बताता हूं। पहले आप सिलिकॉन के बारे में पूरा नोट कर लो। तो सिलिकॉन किससे बनता है, ध्यान रखना, किससे बनता है silicon, C S three whole twice S I C L two, ठीक। पहले ये नोट करो, फिर मैं और भी हाइड्रोलिसिस करके बना के बताता हूं आपको।
चलो आगे बढ़ते हैं। जैसा कि मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया कि जो सिलिकॉन का पॉलीमर बनता है वो कैसे बनता है, C S three whole twice S I C L two का हाइड्रोलिसिस होता है और फिर पॉलीमराइजेशन। अब इसमें एक पॉइंट और इंपॉर्टेंट होता है जो कि एनसीईआरटी में भी दिया हुआ है, क्या है उसमें? ऐसा पॉइंट है कि polymer chain, polymer chain can be controlled by adding R three S I C L. ये डाल दो तो पॉलीमर चेन कंट्रोल हो जाती है। कैसे ऐसा होता होगा? देखो इसकी रिएक्शन भी वाटर के साथ होगी भाई, वो जो पॉलीमर बन रहा था वो तो आपको पता ही है, लेकिन ये जो कंपाउंड है इसकी रिएक्शन भी वाटर के साथ होगी, तो क्या बनाएगा ये R three S I O H. अब जो पॉलीमर है, ठीक है, उसका मान लो कोई एक एंड है, उसके साथ ये वाटर निकाल देगा तो फर्दर ये आगे चेन थोड़ी बढ़ा पाएगा। ध्यान से देखना जरा, मान लो मेरे पास पॉलीमर ये था, ठीक है, इस तरीके से सिलिकॉन का पॉलीमर आ रहा था, यहां सी एच थ्री लगाया था मैंने, ठीक है, सी एच थ्री, तो इस तरीके से मैंने क्या किया था, इसका पॉलीमर बनाया था। अब अगर मैंने मान लो सपोज यहां पे ओ एच है, भाई ये भी किसी और यूनिट के साथ वाटर निकाल रहा होगा ना, अगर उस जगह ये आ गया, एंड में अगर ये आ गया तो एच ओ एस आई, इधर क्या लगे हैं आर आर आर, आप इनको मिथाइल भी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, ऐसा तो होगा क्या, जब यहां से वाटर निकलेगा तो फर्दर इधर चेन थोड़ी बढ़ पाएगी, क्योंकि इधर तो ब्लॉक हो गई ना, तीनों आर आ गए। तो इसलिए अपन ऐसा बोलते हैं कि ये वाला कंपाउंड मिलाओगे तो पॉलीमर की चेन जो है उसका आप कंट्रोल कर सकते हो उसको, ठीक है, पॉलीमर की चेन को। तो हम कंपाउंड क्या बनाएंगे यहां पर, इस तरीके से कंपाउंड बना के दिखा रहा हूं मैं आपको। सी एच थ्री लिखो या आप यहां पे आर भी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बस आपको यह दिखाना है कि इधर कोई फ्री ओ एच नहीं है जो आगे रिएक्शन कर पाए। तो ये बिल्कुल एंड हो गया, इसका डेड एंड हो गया एक तरीके से, ऐसा समझ लो आप, है ना। तो ये वाली बात हो गई इसकी, ठीक। अगर मान लो आपको सिर्फ यही देते, सिर्फ यही देते, ठीक है, अगर आपसे बोलते कि मेरे पास R three S I C L है और इसकी रिएक्शन वाटर से हो रही है, बताओ क्या बनेगा, तो डाइमर बन के रह जाता। कैसे? ये क्या करता, R three S I C L हटा के ओ एच लगा देते और इसके दो मॉलिक्यूल क्या करते, वाटर निकाल देते ना आपस में मिलके ऐसे, तो वाटर निकलता तो क्या बनता, R three S I O S I R three, ऐसा। तो ये क्या बना देता यहां पर, डाइमर बना देता, ठीक है। अगर सिर्फ आपको ये दिया जाता तो, अगर आपसे ये बोला जाता कि R three S I C L plus R two S I C L two का मिक्सचर लिया है तो ये बनाते। अगर आपको सिर्फ ये बोलते R two S I C L two तो जो पहले पॉलीमर था वो चलती रहती लॉन्ग चेन, ठीक है, वो बनाते। अब एक और हो सकता है, जैसे मान लो यहां मैंने R three S I C L लिया, मान लो R S I C L three होता तो क्या होता, तो एक शीट लाइक स्ट्रक्चर जैसा दिखता आपको, ठीक है। पहले नोट करो फिर मैं बना के बता रहा हूं।
चलो आगे बढ़ते हैं। जैसा कि मैंने बताया, अगर सपोज आपको स्टार्टिंग मटेरियल ये दिया जाता R S I C L three, तो क्या बनता, इसकी रिएक्शन वाटर के साथ होती, तीन ले लो यहां पर, क्यों तीन सी एल है तो तीन सी एल हटा के तीन ओ एच लगाओ तो दिखता R S I O H कितने, तीन। आप क्या करते हैं, आप वाटर निकालते, कैसे निकालते मैं उसको आपको यहां लिख के बता रहा हूं, चलो यहीं लिख देता हूं। क्या है देखना, आर है, एस आई है, ओ एच है, ओ एच है, ओ एच है, ठीक है। इसकी यूनिट एक यहां रखो, O H S I R O H. एक काम करता हूं, आर को इधर ऊपर ले लेता हूं, ठीक है, ऐसा देखते जाना, ओ एच इधर बढ़ेगी, इधर यूनिट बढ़ेगी, इधर यूनिट बढ़ेगी और इधर यूनिट बढ़ेगी। तो होगा क्या, जब आप वाटर निकालोगे तो यहां से भी निकलेगा, ठीक है, इधर ओ एच इधर एच लोगे आप किसी का, ठीक है, इधर एच इधर ओ एच लोगे किसी का, ठीक है, और इधर एच ओ एच और इधर एच लोगे किसी का, ठीक है, इधर ओ एच तो इधर एच लोगे किसी मॉलिक्यूल का इसके ही। तो होगा क्या, आपको कैसा दिखेगा ये, इधर बना रहा हूं मैं, ये आपको कैसा दिखने वाला है, ऐसा दिखने वाला है, O S I R O, इधर एक बढ़ेगी चेन, इधर बढ़ेगी, O S I R O, इस तरीके से इधर बढ़ेगा, ओ एस आई आर, ठीक है, इस तरीके से इस तरफ बढ़ता जाएगा, ठीक है। मतलब एक काम करो, इसी का ही मिरर इमेज बना दो ना, इस ऊपर वाले पार्ट का ही मिरर इमेज, देखो ऐसा दिखेगा, एस आई आर दिख रहा है अब आपको सही, अब क्लियर दिख रहा होगा, एस आई आर ओ। तो इस तरीके से सीट लाइक स्ट्रक्चर आप बोल सकते हो इसे, इस तरीके से बढ़ता जाएगा, ठीक है। तो मेन कहानी क्या है, जो आप मिथाइल क्लोराइड ले रहे थे, सिलिकॉन के साथ रिएक्शन करा रहे थे copper powder in presence of 300 degree, तो अलग-अलग के वहां पे बन सकते हैं। जैसे अगर मैं फिर से दिखाऊं आपको, तो जैसे मान लो मेरे पास C S three C L है, ठीक है, आपने एस आई के साथ रिएक्शन कराई, कॉपर पाउडर लिया। अगर मैं सभी कंपाउंड लिखूं, वो डिपेंड करता है कितना क्वांटिटी यहां ले रहे हो, तो क्या-क्या बन सकता है अगर मैं वो लिखूं तो क्या-क्या बन सकता है, C H three whole four S I ये बन सकता है, जो कि वाटर से रिएक्ट नहीं करेगा क्योंकि कोई सी एल नहीं है। और क्या हो सकता है, C H three whole thrice S I C L, अगर ये लिया आपने तो ये डायमर बना लेगा, ठीक। अगर आपने ऐसा लिया C H three whole twice S I C L two, तो ये सिलिकॉन बना लेता है, पानी के साथ रिएक्शन करके पॉलीमराइजेशन कराते हो। और अगर आप ऐसा लेते हो C H three S I C L three, तो ये मैंने यहां बताया है, ठीक है, ऐसा शीट लाइक स्ट्रक्चर इसका बनता है। अगर आप इन दोनों को मिक्स करते हो तो जो पॉलीमर की चेन बन रही थी इसकी, वो ग्रोथ को रोक देगा कौन, ये।
ठीक है, जो कि मैं पीछे बता चुका हूं आपको। तो इस टाइप से कहानी है सिलिकॉन की, ठीक है। सिलिकॉन के बारे में कुछ, आ, इसकी प्रॉपर्टीज भी हैं कि ये जो कंपाउंड होते हैं सिलिकॉन्स, वो वाटर रेजिस्टेंस होते हैं। जैसे आपने देखा होगा नेरोलैक का ऐड आता है, बर्जर का ऐड आता है, पेंट वगैरह का, तो उसमें बोलते हैं ना सिलिकॉन पॉलीमर है, तो एक्चुअल में वो यही वाला होता है, ठीक है, एड्स वगैरह में आता है। तो ये वाटर रेजिस्टेंस होते हैं, हाई थर्मल कंडक्टिविटी होती है, इंसुलेटर होते हैं, बहुत सारे इसके यूजेस होते हैं सीमेंट इंडस्ट्री में और पेंट इंडस्ट्री में, ठीक है। नोट करो इसको, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं, अपना लास्ट पॉइंट है सिलिकेट्स, ठीक है। सिलिकेट्स क्या होते हैं? बेसिकली क्या होता है, silicates have, silicates have S I O four four minus units. Different type के सिलिकेट होते हैं, उसमें ये वाली यूनिट क्या होती है, कॉमन। एक्चुअल में ये क्या है, टेट्राहेड्रल यूनिट है एक, S I O minus, O minus, O minus और ओ माइनस, ठीक है। इसको अगर मैं ऊपर से देखूं, किस कहां से देखूं मैं, ऊपर से अगर इसको देखूं तो ये हम इसको ऐसा भी बनाते हैं, कैसा बनाते हैं ध्यान से देखना, एस आई, ठीक है, इस तरीके से, और इसको मैं डॉट से बनाता हूं, ऐसे लिख लो, एस आई को डॉट से, ठीक है, और ऑक्सीजन को किससे, राउंड से, ऐसे दिखाते हैं। और इधर एक ऑक्सीजन, इधर एक ऑक्सीजन और इधर एक ऑक्सीजन, और एक बॉन्ड बना हुआ है डॉट और राउंड के बीच का, ठीक है, ध्यान से देखना, ये ऑक्सीजन, ये ऑक्सीजन, ये ऑक्सीजन। तो हम इस तरीके से इसका रिप्रेजेंटेशन भी करते हैं, ऐसा कि अगर मैं इधर ऊपर खड़े हो जाऊं तो ये तीन ऑक्सीजन मुझे नीचे एक साथ ऐसे प्लेन में दिखेंगे, और ऊपर से देखूंगा तो ऐसा ही छुप चुका होगा जो कि मैंने डॉट से बनाया है। तो ये जो डॉट है वो क्या है, एस आई है, और ओ क्या है, ऑक्सीजन है, ठीक है। अब देखो इस पे चार्ज भी होगा, हर एक ऑक्सीजन पे एक एक क्या है, नेगेटिव चार्ज। तो ये S I O four four minus की, S I O four four minus की यूनिट है। इसको और अच्छे से बनाओ तो कई बुक में ऐसा भी दिखा, दिखाते हैं, ठीक है, ऐसे भी बना सकते हो। इसका मतलब क्या है ये समझ लो, ये सब जो वर्टिसेस हैं ये क्या हैं, ऑक्सीजन, और जो सेंटर है, क्या सेंटर, यहां पर क्या होगा, सिलिकॉन भी होगा, ठीक है। तो इसको मैं ऐसे भी दिखा सकता हूं कि ये वाला कोई बॉन्ड नहीं है, वो तो ऐसे ही डिजाइन बनाने के लिए दिखा दिया ऐसा, ठीक है। ये कोई बॉन्ड नहीं है, बॉन्ड कितने हैं, बॉन्ड चार ही हैं, ठीक है। तो ये कोई बॉन्ड नहीं है, तो आप इसको ऐसे भी दिखा सकते हो। मैं दोबारा से वैसे ही बना देता हूं ऐसा। तो बॉन्ड कौन से होते हैं, जो सेंटर से पास हो रहे हैं बॉन्ड, ठीक है। यहां से जो बॉन्ड बने हैं वो बॉन्ड होंगे, यहां से ध्यान से देख लो एक बार फिर से। इस वाले यहां पे सिलिकॉन है और ऑक्सीजन भी है, उसके बीच में ऑलरेडी एक बॉन्ड है जो आपको सामने से नहीं दिखेगा लेकिन है यहां पर, ठीक है। और ये जो दिख रहे हैं कौन सा, एक दो तीन, ये बॉन्ड बने हुए हैं, ये बॉन्ड नहीं है बाहर वाले, ठीक है, वो तो डिजाइन अच्छी लगी इसलिए बना दिया ऐसा, ठीक। आगे बढ़ते हैं, सिलिकेट्स, आपको इसके कुछ फॉर्मूले भी ध्यान रखने हैं कुछ सिलिकेट्स के, और उसकी नंबर ऑफ ऑक्सीजन एटम की शेयरिंग भी। तो मैं यहां लिख देता हूं सिलिकेट्स क्या क्या, जैसे ऑर्थोसिलिकेट, क्या बोल रहा हूं मैं पहला? ऑर्थोसिलिकेट। तो ऑर्थोसिलिकेट का जो फॉर्मूला होता है वो होता है S I O four four minus, और इसमें कोई भी ऑक्सीजन शेयर नहीं होता। ये जो मैंने बनाया ये ऑर्थोसिलिकेट ही था, ठीक है, कोई ऑक्सीजन की किसी और यूनिट के साथ शेयरिंग नहीं हो रही है, है ना। पायरोसिलिकेट, पायरोसिलिकेट, इसका फॉर्मूला होता है S I two O seven six negative, एक ऑक्सीजन की शेयरिंग होती है यहां पर, ठीक है। इसी तरीके से चेन और साइक्लिक सिलिकेट, साइक्लिक सिलिकेट, इसका फॉर्मूला कॉमन होता है S I O three whole N two N negative. Oxygen sharing, दो ऑक्सीजन की शेयरिंग होती है। पूरा डिटेल स्ट्रक्चर नहीं, बस आपको सिर्फ इतना ध्यान रखना है। अगर मैं बात करूं टू डायमेंशनल और थ्री डायमेंशनल की, तो टू डायमेंशनल का फॉर्मूला होता है S I two O five whole N two N negative, और इसका होता है S I O two whole N. Silica आप जानते ही हो, है ना। इसमें ऑक्सीजन की शेयरिंग तीन की और इसमें कितने की होती है? चार की, ठीक है। तो ये आपको फॉर्म, ये इसके नाम याद होने चाहिए, two D silicate, three D silicate, chain, cyclic, pyro, ortho, ये सब, और इनके फॉर्मूले याद होने चाहिए और ऑक्सीजन की शेयरिंग याद होनी चाहिए, ध्यान रखना आप, ठीक है। एक काम करता हूं, इसको मैं एक बार दिखा देता हूं आपको तो और ज्यादा क्लेरिफाई हो जाएगा। बहुत ध्यान से देखना आप, ये कुछ ऐसा है, सामने से देखो, ठीक है, ये कुछ ऐसा है, जो सिलिकेट मैंने बनाया वो ऐसा है, ठीक है। अगर मैं आपसे बोलूं सामने से देखो, जस्ट सामने से, बिल्कुल सामने से देखो आप, तो आपको सामने से क्या दिखेगा? ऑक्सीजन, और इस ऑक्सीजन के पीछे क्या है? ये सिलिकॉन। तो सामने से बॉन्ड नजर नहीं आएगा आपको, ठीक है। तो ये जो मैंने स्ट्रक्चर बनाया एक्चुअल में वो क्या है? सामने से है, बिल्कुल जस्ट सामने से ऐसा। तो ये ऑक्सीजन है, बीच में सिलिकॉन है, और तीन ऑक्सीजन ये आपको ऐसे दिख रहे होंगे एक प्लेन में। देखो तीन ऑक्सीजन क्या दिख रहे हैं आपको एक प्लेन में दिख रहे हैं, एक ये, एक ये, एक ये। सामने से तो आपको ये दिख रहा है ना, ठीक है। तो ये टेट्राहीड्रल होता है एक्चुअल में, ठीक। नोट कर लो इसको, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला टॉपिक हमारा है, एक सिलिकेट इंपॉर्टेंट होता है जिसको जियोलाइट बोलते हैं, ठीक है। इसके बारे में समझ लो जरा, बेसिक इंफॉर्मेशन। जियोलाइट्स क्या होते हैं एक्चुअल में? जियोलाइट्स का स्ट्रक्चर होता है हनी कॉम लाइक स्ट्रक्चर। कैसा होता है? हनी कॉम लाइक, मधुमक्खी के छत्ते जैसा, हनी कॉम लाइक स्ट्रक्चर। कैसे बनता है ये? जो SiO2 देखा है आपने, मैंने आपको ये बना के बताया था। SiO2 के स्ट्रक्चर में अगर कुछ कुछ सिलिकॉन एटम को एल्यूमिनियम से रिप्लेस कर दिया जाए, कुछ सिलिकॉन एटम को एल्यूमिनियम से रिप्लेस कर दिया जाए, तो मैं समझाने के लिए सिर्फ इतना बना रहा हूं और यहां मैं एल लगा दिया, ठीक है। तो इस टाइप का क्या होगा, एक लिंकेज डेवलप होगा, कैसा, S I O A L इस टाइप का। और यहां पर कौन सा चार्ज आएगा, नेगेटिव चार्ज आएगा। क्यों, एल्यूमिनियम ने चार बॉन्ड बना लिए। इस नेगेटिव चार्ज को बैलेंस करने के लिए cations like Na plus, K plus, E T C, ये सब आप यहां पे चार्ज बैलेंसिंग के लिए यूज कर सकते हो। तो जियोलाइट क्या होता है, हनीकॉम्ब लाइक स्ट्रक्चर होता है। कैसे बनता है, कुछ एल्यूमिनियम एटम SiO2 के स्ट्रक्चर में सिलिकॉन को रिप्लेस कर देते हैं तो जियोलाइट बनता है। एक जियोलाइट बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, Z S M five, Z S M five, ये जियोलाइट होता है एक। ये क्या करता है, एल्कोहल, एल्कोहल को कन्वर्ट करता है किसमें, गैसोलीन में। एल्कोहल को किसमें कन्वर्ट करता है, Z S M five. R O H को किसमें कन्वर्ट कर देता है ये, गैसोलीन, मतलब हाइड्रोकार्बन चेन। इस तरीके से दिखाते हैं हम फॉर्मूला, ठीक है। और जियोलाइट का मैंने hydrogen वाले चैप्टर में भी आपको बताया था, हार्डनेस ऑफ वाटर रिमूव करने के लिए, परमानेंट हार्डनेस रिमूव करने के लिए आयन एक्सचेंजर में यूज करते हो, ठीक है। तो यहां पर मैं यूज भी लिख देता हूं, use to remove hardness, ion exchange वाला मेथड मैंने आपको बताया था इसमें, ठीक है। और दूसरा यूज तो ये मैंने ऊपर लिख ही दिया, used in petrochemical industries, petrochemical industries, ठीक है। तो ये इसके यूज हैं। तो बस ये ध्यान रखना जेड एस एम फाइव के बारे में बेसिक इंफॉर्मेशन क्या है जियोलाइट के बारे में, ठीक है। नोट कर लो, फिर अपन कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखते हैं carbon family के। चलो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में बात कर लेते हैं। जैसे S I C L four का, अ, हाइड्रोलिसिस आपको कराना है, कैसे होता है ध्यान से देखना। एस आई के पास कितने सी एल हैं, चार। अगर मैं इसकी फोर वाटर के साथ रिएक्शन करा दूं तो ये क्या दे देगा, ये क्या कर देगा, सारे सी एल रिप्लेस कर देगा ओ एच, ठीक है। ऐसा, और क्या निकल जाएगा, एच सी एल। इसका नाम है सिलिसिक एसिड, ध्यान रखना, ठीक है। क्या नाम है इसका, सिलिसिक एसिड। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि carbon, carbon has unique ability to form, to form multiple bonds, multiple bonds. अब मल्टीपल बॉन्ड ये खुद के साथ भी बना सकता है और दूसरे एलिमेंट के साथ भी, जैसे सी डबल सी हो गए, ठीक है, दूसरे एलिमेंट के साथ C double O, C triple N. ऐसा क्यों होता है, due to small size, due to small size and high electronegativity, ठीक है, इस वजह से ऐसा होता है, ठीक है। तीसरे नंबर पे पॉइंट लिखेंगे, G E X four is more stable than G E X two.
Due to, due to stability of, stability of GE plus four की ज्यादा है किससे, GE प्लस टू से। अगर इसका भी रीजन देना है तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं कि due to inert, inert pair effect, ठीक है, इस वजह से ऐसा होता है। चौथा पॉइंट इसमें इसका उल्टा एक कैसा, PbX2 is more stable, more stable than PbX4। क्यों? Due to stability of, due to stability of Pb plus two की ज्यादा होती है किससे, Pb plus फोर से। और अगर एलेबोरेट करोगे तो due to inert pair effect, ठीक है। और मैंने आपको चैप्टर के अंदर बता ही दिए हैं कि जो PbI4 है वो एग्जिस्ट नहीं करता, ध्यान रखना। S I C L six two minus ये भी एग्जिस्ट नहीं करता। कुछ एग्जिस्ट करते हैं, जैसे अगर मैं फिफ्थ पॉइंट पे लिखूं कुछ कंपाउंड, जैसे एस आई का, एस आई का क्या एफ सिक्स टू नेगेटिव, ठीक है, जर्मेनियम का C L six two negative और टिन का O H six two negative. अगर इनमें आपसे पूछ लिया बताओ हाइब्रिडाइजेशन सेंट्रल एटम का क्या है, तो इन सब का हाइब्रिडाइजेशन है S P three D two. ये कंपाउंड एग्जिस्ट करते हैं। S I C L six exist नहीं करता, S I C L six two negative exist नहीं करता, क्यों? सी एल बहुत बड़े साइज का होता है, रिपल्सन ज्यादा होता है। तो इन सब का हाइब्रिडाइजेशन ध्यान रखना S P three D two, क्योंकि छह छह लगे ना साइड एटम, ठीक है। तो ये हो गए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट, नोट करो, फिर कुछ क्वेश्चन करते हैं, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं, अब कुछ क्वेश्चन लेते हैं इसके, ध्यान से देखना जरा। पहला क्वेश्चन ये है कि C C L four does not hydrolyse while S I C L four does, मतलब इसका हाइड्रोलाइसिस नहीं होता, इसका होता है। ऐसा क्यों होता है देखो जरा। सी सी एल फोर के पास वैकेंट डी ऑर्बिटल नहीं होते तो वाटर के साथ नो रिएक्शन, नो रिएक्शन। भाई ऑक्सीजन अपना लोन पेयर देने आएगा इस कार्बन को, तो कहां रखेगा, ये वैकेंट ऑर्बिटल थोड़ी है इसके पास। S I C L four के साथ जब वाटर के साथ, अ, रिएक्शन होती है इसकी, तो ये सिलिसिक एसिड बनाता है। इसका मतलब हम इसका रीजन ये देंगे कि इसमें क्या है, availability of vacant d orbital है, availability of vacant d orbital, जिस वजह से हाइड्रोलिसिस होता है, जबकि कार्बन के पास वैकेंट डी ऑर्बिटल्स नहीं होते हैं, ठीक है, ध्यान रखना। आगे बढ़ते हैं, find acidic amphoteric and basic oxide. आपको इनमें से बताना है एसिडिक, एम्फोटेरिक और बेसिक ऑक्साइड कौन से हैं। अच्छा, सीओ की बात करूं, ये तो न्यूट्रल है, मैंने आपको बताया थे तीन ध्यान रखने, सीओ, एनओ और एन टू ओ, ठीक है। तो ये न्यूट्रल है, सीओ टू और एस आई ओ टू ये दोनों क्या हैं, एसिडिक हैं, और पीबी और एस एन ओ ये क्या है, एम्फोटेरिक है।
कोई बेसिक तो होता नहीं है इसमें carbon family के ऑक्साइड में, है ना, ध्यान रखना। आगे बढ़ते हैं, thermodynamically most stable allotrope of carbon is, तो ये होता है ग्रेफाइट, ध्यान रखना इसको। अगर मैं तीनों को कंपेयर कराऊं तो ग्रेफाइट सबसे ज्यादा स्टेबल, फिर फुलरीन्स और फिर लास्ट में आता है क्या, डायमंड। ठीक, PbCl4 को हीट कराओ क्या बनेगा, PbCl2 प्लस Cl2। ऐसा क्यों होगा? क्योंकि ये जो Pb है ये प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट में है, ये प्लस टू में है, तो प्लस टू वाला क्या होता है, मोर स्टेबल, और प्लस फोर वाला क्या होता है, लेस स्टेबल। तो लेस स्टेबल से मोर स्टेबल जा रहे हो मतलब हीटिंग हो जाएगी, ठीक, Cl2 निकल जाती है इसमें। रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाने CO3 टू माइनस और HCO3 माइनस। CO3 टू माइनस ऐसा होता है, देखो इस तरीके से। अब रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर कैसे बनाओगे, इस वाले पाई बॉन्ड को शिफ्ट कर दो, रेजोनेंस में पाई की शिफ्टिंग होगी। इस पाई को यहां ले आओ एक बार तो आपको ऐसा दिखेगा, डबल बॉन्ड ओ नेगेटिव, और एक बार इस वाले पाई को इस तरफ ले जाओ लेफ्ट साइड तो ऐसा दिखेगा, O double bond C O negative O negative, ऐसा। तो तीन रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर इसके होते हैं। मैंने रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर से बॉन्ड ऑर्डर निकालना chemical bonding में आपको सिखाया है, अगर किसी को देखना हो लेक्चर तो chemical bonding का रेजोनेंस वाला लेक्चर देखना, इसके बॉन्ड ऑर्डर भी निकाल सकते हो आप। अगला resonating structure H C O three minus, ठीक है, इसमें क्या करोगे आप, H C O three minus है ना, तो एक और आएगा ऐसा। तो इस वाले पाई बॉन्ड को यहां शिफ्ट कर दो तो ऐसा दिखेगा H O C O minus double bond हो। तो इस तरीके से आप रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बना सकते हो, ठीक है। तो ये था carbon family में, बस आपको इतना ही पढ़ना है, बाकी मिलते हैं फिर अपन नेक्स्ट लेक्चर में।